राइटर और पेज 3 सोशलिस्ट Shobhaa De ने रियो गए भारतीय दल का मजाक उड़ाया है। एक अशोभनीय ट्वीट उन्होंने किया जिसमें उन्होंने ये लिखा कि भारतीय खिलाड़ी वहां जाते हैं, सेल्फी लेते हैं और उसके बाद खाली हाथ वापस लौट आते हैं। जैसे ही शोभा डे ने ये ट्वीट किया उसके बाद सोशल मीडिया पर जमकर उन्हें लोगों के चारों तरफ से हमला झेलना पड़ा है, क्योंकि लोगों ने उन्हें जबरदस्त तरीके से क्रिटिसाइज किया है कि आखिर कैसे आप अपने देश के खिलाड़ियों को जो वहां जाकर एक बड़े टूर्नामेंट में, एक इंटरनेशनल टूर्नामेंट में आपको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, उनके खिलाफ इतना अशोभनीय बयान आप दे सकते हैं। और ये नाराजगी सिर्फ आम लोगों ने ही नहीं बल्कि अलग अलग क्षेत्रों के बाकी लोगों ने भी इस पर नाराजगी जाहिर की है। शोभा डे ने क्या ट्वीट किया ये भी आइए आपको दिखाते हैं। उन्होंने अपने इस ट्वीट में लिखा, ओलंपिक में टीम इंडिया का लक्ष्य, रियो जाओ, सेल्फी खिंचवाओ और खाली हाथ वापस आओ, यानी पैसे और मौके की बर्बादी। शायद ये ट्वीट लिखते वक्त शोभा डे ये भूल गई कि एक खिलाड़ी 4 साल जब ओलंपिक का इंतजार करता है तो वो कितनी मेहनत करता है और ओलंपिक तक पहुंचने के लिए भी कितने क्वालिफाइंग राउंड्स खिलाड़ी को पास करने होते हैं, उसके बाद जाकर कोई देश, कोई खिलाड़ी अपनी मौजूदगी ऐसे इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर दर्ज करा पाता है। बेहद शर्मनाक ट्वीट शोभा डे का, और वो भी इंटरनेशनल टूर्नामेंट के लिए, जिसके लिए कड़ी मेहनत, कड़ा पसीना खिलाड़ी बहाते हैं, और ऐसे में अपने भारतीय दल को समर्थन देने के बजाय, सपोर्ट करने की बजाय उन्होंने उसकी तुलना पैसे और मौके की बर्बादी से कर दी। हमारे साथ पूर्व धावक सुनीता इस वक्त जुड़ गई हैं, उनसे हम बात करेंगे। सुनीता जी, एक खिलाड़ी के दिल पर क्या बीतती है जब इस तरह के ट्वीट, इस तरह के बयान, ऐसे शर्मनाक बयान सामने आते हैं?
मेरे ख्याल से पूरे देश के जितने भी खिलाड़ी हैं, मैं तो एशियन चैंपियन हूँ, सबको ये बात बहुत बुरी लग रही होगी, क्योंकि वो होती कौन है ये ट्वीट करने वाली। वो ऑथर भी अगर अच्छी है तो मुझे तो उस पर भी डाउट हो रहा है, क्योंकि उसको ये नहीं मालूम कि स्पोर्ट्स में ओलंपिक्स तक पहुंचने के लिए कितनी मेहनत मशक्कत करनी पड़ती है। 6 साल लग जाते हैं तब जाकर जो भी ओलंपिक क्वालिफाई किए, हमारे 123 करोड़ की जनता में 100 लोगों ने क्वालिफाई किया है। ट्राई कितनों ने किया होगा? 10 से 20 हजार तक ट्राई कर रहे होंगे।
बिल्कुल
और जितने लोग अगर 1 करोड़ खेल रहे हैं ना, सबका ड्रीम होता है ओलंपिक में जाने का। हमारे स्पोर्ट्स में ओलंपिक is the ultimate, और वो जो लोग गए हैं वो हमारे स्टार्स हैं, और उनके लिए ऐसा कहना, सेल्फी लेने जाते हैं, खाली हाथ आते हैं, होती कौन है वो बोलने वाली? या तो वो जेलस है हम खिलाड़ियों से।
बिल्कुल, और शायद यही दर्द जो इस वक्त आप कह रही हैं वो बाकी खिलाड़ियों के मन पर भी इस वक्त से गुजर रहा होगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया सुनीता जी हमसे बात करने के लिए। लेकिन सवाल यही कि आखिर खेल की ABCD भी क्या आपको मालूम है ये ट्वीट करने से पहले? क्योंकि जिस तरह से भारतीय दल का आप मजाक उड़ा रहे हैं ऐसा बयान देकर, जब इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म पर खिलाड़ी पहुंचे हैं अपने आप की अपनी परीक्षा देने के लिए, अपने आप को प्रूव करने के लिए, इस बयान का क्या मतलब है?